जय हिंद everyone, very warm welcome to all of you. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी की तैयारी बहुत ही शानदार चल रही होगी। 17 December MPPSC 2023, उम्मीद करता हूं कि आप में से अधिकतर साथियों का पेपर बहुत ही शानदार गया होगा और कुछ हमारे ऐसे भी साथी होंगे जिन्होंने साल भर बखूबी मेहनत तो की है, लेकिन दो चार प्रश्नों के कारण ही वो खुद को मेंस के लिए मुख्य परीक्षा के सिक्योर जोन में महसूस नहीं कर पा रहे होंगे। आप लोगों ने इस साल के अगर पेपर को अच्छे से एनालाइज किया होगा और पिछले साल के पेपर को भी अगर आपने एनालाइज किया होगा तो आपने ये महसूस किया होगा कि करंट अफेयर का वेटेज लगातार बढ़ता हुआ जा रहा है। अरे हाँ कि ना। और सबसे ज्यादा प्रीलिम्स के 10 यूनिट्स में से सबसे ज्यादा जो यूनिट परेशान करती है वो आठवीं यूनिट ही है करंट अफेयर की। करंट अफेयर को हम साल भर नजरअंदाज करते हुए चलते हैं और पेपर के चंद दिन पहले ही हम पूरी यूनिट को कवर करने की कोशिश करते हैं, जिसे हम आखिरी वक्त में घबराते हैं और पूरी की पूरी यूनिट छोड़कर चले आते हैं। अगर आपने देखा होगा तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली 10 क्वेश्चन, 10 से 11 क्वेश्चन जो है केवल यूनिट 8 से पूछे गए हैं। तो ध्यान रखिएगा, प्रीलिम्स उन्हीं लोगों का रुक रहा होगा जिन्होंने यूनिट 8 को नजरअंदाज किया होगा, क्योंकि एमपी से हम अमूमन 35 से 40 ऊपर 40 तक क्वेश्चन की उम्मीद करते हैं। थोड़ा एमपी से क्वेश्चन कम आए थे इस बार और करंट अफेयर के क्वेश्चन बढ़ा दिए हैं और आने वाले टाइम पर भी ऐसा ही देखने को मिलेगा। करंट अफेयर का महत्व दिन ब दिन बढ़ता हुआ चलेगा। तो जो गलती आपने इस बार की है वो गलती नहीं दोहराना है। कौन सी गलती आपने की है? करंट अफेयर को नजरअंदाज करने का। करंट अफेयर के लिए ही Aakar IAS आपके लिए वीकली करंट अफेयर सीरीज लेकर आ रहा है। इसमें क्या होता है कि 40 से 50 मिनट में ही मैं आपको हफ्ते भर के जो important exam oriented national, international और मध्य प्रदेश का जो करंट अफेयर है उसे कवर कराता हूं। अगर आप हफ्ते में केवल एक बार ही इस वीडियो को अगर आप देख लेंगे, मानकर चलिए 50 मिनट का वीडियो है, आपने टू एक्स मोड पर इस वीडियो को लगाकर एक बार देख लिया 25 मिनट, और एक बार हफ्ते में एक बार और 25 मिनट का आपने रिवीजन देख लिया, यानी 50 मिनट में आप हफ्ते भर के करंट अफेयर को दो बार रिवाइज कर सकते हैं। और लगातार एग्जाम के पहले तक आपको वीकली करंट अफेयर फॉलो करते हुए चलना है और जब एग्जाम करीब आएगा तब आप खुद को एक कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंट महसूस करेंगे, खुद को एक कॉन्फिडेंस जोन में रखेंगे, क्योंकि आप महसूस करेंगे कि ज्यादातर करंट अफेयर के टॉपिक हमारे वीकली करंट अफेयर सीरीज में ही कंप्लीट हो चुके हैं। तो ध्यान रखिएगा, आपको वीकली करंट अफेयर की जो क्लास है रेगुलर मिलती रहेगी। हर मंडे को आपको क्लास मिलेगी रात 9:30 पीएम पर Aakar IAS यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए आज की इस क्लास में हम लोग 18 December से लेकर यानी कल तक 24-25 December तक की जितनी भी बातें हैं पूरी समेटने की कोशिश करेंगे और पूरी कोशिश करेंगे कि टू द पॉइंट बात करें, केवल उन्हीं फैक्ट को डिस्कस करें जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। बट आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दूं, आज से ही 26 December, कल से ही 26 December से ही मुख्य परीक्षा का ऑनलाइन और ऑफलाइन नया बैच स्टार्ट हो रहा है, तो जिन्होंने इस बार बेहतरीन ढंग से स्कोर किया है और जो करना चाहते हैं, भले आप एक दो क्वेश्चन से सिक्योर जोन में महसूस नहीं कर पा रहे होंगे मुख्य परीक्षा के, फिर भी हमें मुख्य परीक्षा की तैयारी तो करनी ही है अल्टीमेटली। तो 26 दिसंबर से नया बैच ऑफलाइन और ऑनलाइन हाइब्रिड मोड पर बैच जो है स्टार्ट हो रहा है। इसके अलावा आठ जनवरी से, आठ जनवरी से आपको प्रीलिम्स का भी एक नया बैच Aakar IAS में ऑफलाइन और ऑनलाइन मोड पे देखने को मिलेगा। इसके अलावा आपको प्रीलिम्स 2024 की टेस्ट सीरीज भी स्टार्ट हो रही है आपके लिए। 29 दिसंबर 2023 से इसका फर्स्ट डेमो टेस्ट आपके लिए ओपन किया जा रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट मुद्दे थे इस हफ्ते। सबसे पहले हमें देखना है एडमिरल कप, क्योंकि हाल ही में एडमिरल कप आयोजित किया गया था। देखेंगे कौन है विनर और ये भी देखेंगे कि आखिरकार एडमिरल जो कप है वो किस स्पोर्ट से बिलोंग करता है। दूसरा पॉइंट हमारा आज का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है। आप सभी को पता है कि आईपीएल के इतिहास में अभी तक जो है मिशेल स्टार्क जो हैं वो सबसे ज्यादा महँगे बिकने वाले खिलाड़ी हैं, तो मिशेल स्टार्क के बारे में जानेंगे। इसके अलावा MPPSC 2023 में भी ये क्वेश्चन आया था कि साल 2024 को यूएन के द्वारा international year of camelids declare किया गया। तो ये कैमेलिड्स कौन होते हैं, किस रीजन में पाया जाता है ये जानवर। इसके अलावा साल 2025 और 26 को भी किस चीज का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया है, इसके बारे में भी आज की क्लास में हमें समझना है। हाल ही में अंडर 19 एशिया क्रिकेट कप 2023 आयोजित किया गया है। कहां आयोजित किया गया था, कौन थी इसकी मेजबान कंट्री, कौन थी इसकी विनर, ये सारी बातें आज की क्लास में हमें देखना है। फिर हमें देखना है कि हार्दिक सिंह और सविता, इन्हें best hockey player of the year का अवार्ड अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ के द्वारा दिया गया है। तो हम देखेंगे इस, इस पॉइंट के साथ कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ की स्थापना कब होती है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है और वर्तमान में इसके चेयरपर्सन कौन है, सारी बातें हम इस पॉइंट के साथ डिस्कस करेंगे। इसके अलावा हाल ही में इसरो को एरिक्सन लूनर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये एरिक्सन लूनर अवार्ड देता कौन है, किस फील्ड में दिया जाता है, इसरो को ये अवार्ड क्यों दिया गया है, किस उल्लेखनीय उपलब्धि के लिए दिया गया है, सारी बातें इस पॉइंट के साथ हमें करना है। इसके अलावा हाल ही में काफी सुर्खियां बटोरी है आईएनएस वर्षा ने। क्या है आईएनएस वर्षा, इसके बारे में भी देखेंगे। प्रोजेक्ट वर्षा के बारे में चर्चा करेंगे। आप सभी को पता है कि हाल ही में नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड डिक्लेयर किए गए हैं और ये वाला जो पॉइंट है हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि इस बार भी अगर हम बात करें 2021, 2022 और 2023 लगातार तीन वर्षों से नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो कौन-कौन से नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड होते हैं, इन अवार्ड की स्टार्टिंग जो है ईयर, एस्टैब्लिशमेंट ईयर कब की है, रिसेंटली ये किसके किसे अवार्ड दिया गया है, मध्य प्रदेश के कितने खिलाड़ियों को नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड के लिए चुना गया है, सारी बातें हम इस पॉइंट के साथ डिस्कस करेंगे। लास्ट हमारा पॉइंट होगा महत्वपूर्ण दिवस। <clears throat> 18 December से लेकर 25 December तक कौन-कौन से महत्वपूर्ण राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दिवस है उनके बारे में भी एक शॉर्ट रिव्यू लेंगे इस पॉइंट के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सारे पॉइंट को डिस्कस करना एक एक कर कर। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि सारे फैक्ट्स आपको क्लास में याद हो जाए, बस आपको करना क्या है, आपको सारे पॉइंट जो है मेरे साथ जो है रिकॉल करते हुए चलना है। पहला क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है, December 2023 में भारतीय नौसेना द्वारा आयोजित एडमिरल कप को किस देश की टीम ने जीता है? Which country's team has won Admiral Cup organized by Indian Navy in December 2023? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे आप न्यूज कटिंग भी देख सकते हैं। Italy clinches Admirals Cup 2023 at Indian Naval Academy. यानी न्यूज कटिंग को देखकर एक बात तो क्लियर हो गई है भैया कि एक कप है, उस, उस कप का नाम है, टूर्नामेंट का नाम है एडमिरल्स कप, और एडमिरल्स कप जो है इसको आयोजित इंडियन नेवल एकेडमी के द्वारा किया गया था और इस पूरे के पूरे एडमिरल कप को जीतने वाला जो देश है वो है इटली। तो नो डाउट इसका सही आंसर होने वाला है ऑप्शन ए इटली। चलिए खबर को विस्तार से जानते हैं और फिर से इस क्वेश्चन पर एक बार वापस लौटेंगे। एडमिरल्स कप, सबसे पहले पॉइंट ध्यान रखिएगा, ये जो एडमिरल कप है एक सेलिंग कंपटीशन है, ये एक नौकायन प्रतियोगिता है और इस प्रतियोगिता के बारहवें ट्वेल्थ एडिशन का आयोजन हाल ही में इंडियन नेवल एकेडमी, कहाँ है इंडियन नेवल एकेडमी, ये भी पॉइंट आपको ध्यान रखना है। इंडियन नेवल एकेडमी एझीमाला, केरल में जगह है एझीमाला, वहां पे इंडियन नेवल एकेडमी है, भारतीय नौसेना अकादमी, और भारतीय नौसेना अकादमी के द्वारा ही हाल ही में एडमिरल कप का आयोजन किया गया और इस कप की जो विजेता टीम है वो है इटली, जबकि भारत जो है मेजबान देश भारत इस कप का सेकंड यानी फर्स्ट रनर अप रहा, उपविजेता रहा। वहीं ब्रिटेन और जर्मनी इस कप में तीसरे रैंक पर रही। तो क्या क्या हम लोगों ने सीखा एक बार ध्यान समझिएगा। सबसे पहला पॉइंट ध्यान रखना है कि जो एडमिरल कप है एक ये क्या है, सेलिंग कंपटीशन है, एक नौकायन प्रतियोगिता है, पहला पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना है। दूसरा पॉइंट, इसका आयोजन किसके द्वारा किया गया है, भारतीय नौसेना एकेडमी, इंडियन नेवल एकेडमी के द्वारा किया गया है। दूसरा पॉइंट आपको यह भी ध्यान रखना है कि इंडियन नेवल एकेडमी का हेडक्वार्टर कहाँ है, आंसर आ जाएगा एझीमाला, और एझीमाला कहाँ पे है, हमारा आंसर हो जाएगा भैया केरल में है। कौन से संस्करण का आयोजन किया गया है साल 2023 में, आंसर हो जाएगा भैया बारहवीं संस्करण का आयोजन किया गया था। विजेता कौन है, विनर कौन है, हमारा आंसर हो जाएगा विनर है हमारा इटली, जबकि उप विजेता कौन है, उप विजेता हमारा प्यारा भारत उप विजेता है। ठीक है, तो इतनी बातें कम से कम आपको ध्यान रखनी है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इटली। क्लियर होगी इतनी बातें। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ पे आप देख भी सकते हैं champions 2023 Indian Naval Academy Admirals Cup, और किसने जीता है, आंसर हो जाएगा इटली ने। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
यहाँ पे हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, सबको मेरे साथ क्वेश्चन को रीड करते हुए चलना है। Who has been sold as the most expensive player in IPL 2024 auction? IPL 2022 की नीलामी में कौन सबसे महंगे खिलाड़ी के रूप में बिके हैं? आप यहाँ पे न्यूज कटिंग भी देख सकते हैं। IPL auction 2024 Mitchell Starc surpasses Pat Cummins to become most expensive player in IPL auction history. इस क्वेश्चन पर वापस लौटेंगे, पहले खबर को थोड़ा सा विस्तार में चर्चा कर लेते हैं। हाल ही में आईपीएल 2024 में खिलाड़ियों की नीलामी की गई और इस खिलाड़ियों के नीलामी में सबसे महंगे खिलाड़ी उभर कर आते हैं मिशेल स्टार्क, और इन्हें मिशेल स्टार्क को ध्यान रखिएगा 24.75 करोड़ रुपए से कोलकाता नाइट राइडर्स, आप सभी जानते होंगे कोलकाता नाइट राइडर्स, स्पेशली मेरी बहनें जिनका इंटरेस्ट क्रिकेट में थोड़ा सा कम होता है, कोलकाता नाइट राइडर्स शाहरुख खान की टीम है और इस टीम के द्वारा 24.75 करोड़ रुपए के साथ मिशेल स्टार्क को अपनी टीम में शामिल किया गया है। और आईपीएल 2024 की नीलामी में सबसे महंगे खिलाड़ी के रूप में उभर कर आए हैं मिशेल स्टार्क। कहाँ के हैं? ये ऑस्ट्रेलिया के हैं, आप सभी को पता है ऑस्ट्रेलिया के हैं, तेज गेंदबाज है। इनके पहले, इनके बाद जो दूसरे नंबर का सबसे महंगे महंगे खिलाड़ी है वो है पैट कमिंस, और एक पैट कमिंस भी ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज है। अगर हम बात करें आईपीएल 2023 की, यानी पिछले इस साल के आईपीएल की, इस साल आईपीएल 2023 में सबसे महंगे खिलाड़ी के रूप में आए थे पैट कमिंस, जबकि इस बार पैट कमिंस को पीछा करते हुए मिशेल स्टार्क, ये भी ऑस्ट्रेलिया के हैं, आईपीएल 2024 की नीलामी में ऑक्शन में सबसे महंगे खिलाड़ी के रूप में उभर कर आए हैं। तो आपको केवल इतना ध्यान रखना है, अगर क्वेश्चन पूछा जाए आईपीएल 2024 की नीलामी में सबसे महंगे खिलाड़ी के रूप में कौन बिके हैं, आंसर हो जाएगा मिशेल स्टार्क। कितने में बिके हैं, अमाउंट नहीं ध्यान रखना। किस टीम ने इनको खरीदा है, कोलकाता नाइट राइडर्स ने इनको खरीदा है। कहां के हैं, हमारा आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। जबकि दूसरे सबसे महंगे खिलाड़ी कौन सा है, आंसर हो जाएगा पैट कमिंस, और पैट कमिंस भी कहां से है, ऑस्ट्रेलिया से। क्लियर होगी इतनी बातें। इसके पहले कौन सा क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व किया, दिसंबर 2023 में भारतीय नौसेना द्वारा आयोजित एडमिरल्स कप को किस देश की टीम ने जीता है, आंसर हो जाएगा इटली। भारतीय नौसेना अकेडमी कहां पे है, तो आंसर हो जाएगा एझीमाला केरल में है। दूसरा क्वेश्चन अभी अभी हमने देखा, आईपीएल 2024 की नीलामी में सबसे महंगे खिलाड़ी कौन है, मिशेल स्टार्क। कहां के हैं, ऑस्ट्रेलिया के हैं। किस टीम ने इनको खरीदा है भैया, आंसर हो जाएगा कोलकाता नाइट राइडर्स। कितने में, तो 24.75 करोड़ में। अमाउंट याद रखने की कोई भी जरूरत नहीं है। अगर हम बात करें आईपीएल की, इंडियन प्रीमियर लीग, आईपीएल की शुरुआत साल 2008 में हुई थी और आप सभी को पता है जो पहला आईपीएल है इसको राजस्थान रॉयल्स के द्वारा जीता गया था। ठीक है, कौन था जीता था भैया, राजस्थान रॉयल्स। अगर हम बात करें साल 2023 में तो आईपीएल का 16वां एडिशन खेला गया था। मैंने क्या कहा, जो पहला एडिशन था आईपीएल का ये साल 2008 आठ में खेला गया था। किसने जीता था इसे? राजस्थान रॉयल्स ने जीता था। हाल ही में साल 2023 में आईपीएल का कौन सा एडिशन खेला गया? आंसर हो जाएगा 16, सोलहवां एडिशन खेला गया। और साल 2024 में सत्रहवां सेवनटीन्थ एडिशन होगा आईपीएल का। पहली बार आईपीएल जब हुआ था साल 2008 में, उसको किसने जीता था? आंसर हो जाएगा राजस्थान रॉयल्स ने जीता था। साल 2023 का जो सोलहवां आईपीएल था उसको चेन्नई सुपर किंग्स ने जीता था। और आप सभी को पता है आईपीएल के इतिहास में जो मोस्ट सक्सेसफुल टीम है, सबसे ज्यादा बार आईपीएल को जीतने का जो खिताब है वो दो टीम के पास है। मुंबई इंडियंस, उसने भी पांच बार आईपीएल को जीता हुआ है और चेन्नई सुपर किंग ने भी पांच बार आईपीएल को जीता है। क्लियर होगी इतनी बातें? चलिए, अगर आपको अच्छा, मेरी वो बहनें जिन्हें क्रिकेट में कम इंटरेस्ट रहता है, जब भी आईपीएल की बात आती है आप लोगों ने दो पॉइंट्स बहुत सुने होंगे। एक सुना होगा भैया इनको पर्पल कैप दिया गया और एक सुना होगा आपने ऑरेंज कैप दिया हो दिया गया। सिंपल शब्द समझिए, पर्पल कैप उस खिलाड़ी को दिया जाता है जिसने सबसे ज्यादा विकेट लिया हुआ है, यानी जो गेंदबाज होता है जिसने सबसे ज्यादा विकेट लिए हैं उन्हें पर्पल कैप दिया जाता है, जबकि जो जिसने सबसे ज्यादा रन बनाए हुए हैं उन्हें ऑरेंज कैप दिया जाता है। अगर हम आईपीएल 2023 की बात करें तो जो हमारे शुभमन गिल थे उन्हें उन्होंने 880 रन बनाए थे और 880 रन सर्वाधिक थे, इसलिए इन्हें ऑरेंज कैप दिया गया था। जबकि पर्पल कैप किसे दिया जाता है? उस गेंदबाज को जिसने सबसे ज्यादा विकेट लिए हैं। 28 विकेट के साथ मोहम्मद शमी को आईपीएल 2023 में पर्पल कैप दिया गया था। मैंने क्या-क्या कथा बात दी एक बार फिर ध्यान से समझिएगा। आईपीएल की शुरुआत साल 2008 में हुई थी। पहला एडिशन जो आईपीएल का था 2008 का, उसे राजस्थान रॉयल्स ने जीता था। इस साल 2023 में आईपीएल का 16वां एडिशन था। 16वें आईपीएल को किसने जीता? चेन्नई सुपर किंग्स ने। दो टीम है, मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स। ये दोनों ही टीम ने पांच-पांच बार आईपीएल के खिताब को अपने नाम किया है। आईपीएल में वो खिलाड़ी जिसने सबसे ज्यादा विकेट लिए हैं उन्हें पर्पल कैप दिया जाता है, जबकि वो खिलाड़ी जिसने सबसे ज्यादा रन बनाए हैं उसे ऑरेंज कैप दिया जाता है। आईपीएल 2023 में यानी 16वें आईपीएल में 880 रन बनाए थे शुभमन गिल ने, जो सबसे ज्यादा थे, इसलिए इन्हें ऑरेंज कैप दिया गया था आईपीएल 2023 में। जबकि मोहम्मद शमी, इन्होंने 28 विकेट लिया था, इसलिए आईपीएल 2023 में मोहम्मद शमी को पर्पल कैप दिया गया था। क्लियर होगी इतनी बातें। अगर हम बात कर रहे हैं आईपीएल की तो यहीं पे हमें बात करना होगा डब्ल्यूपीएल। सर ये डब्ल्यूपीएल क्या है? डब्ल्यूपीएल का मतलब है वुमेन्स प्रीमियर लीग। आईपीएल जो है उसमें पुरुष क्रिकेटर भाग लेते हैं। आईपीएल की शुरुआत साल 2008 में हो गई थी, जबकि महिला क्रिकेटर के लिए साल 2023 में डब्ल्यूपीएल की शुरुआत होती है। डब्ल्यूपीएल वुमेन्स प्रीमियर लीग, और इसके टाटा टाटा जो है टाइटल स्पॉन्सर थे वो टाटा थे। 4 से 26 मार्च 2023 के बीच में पहली बार महिला प्रीमियर लीग का आयोजन किया गया था। अच्छा, यहाँ पे बस इतना ध्यान रखिएगा, चूंकि पहला हुआ है तो इस महिला प्रीमियर लीग को फर्स्ट एडिशन को किसने जीता? आंसर हो जाएगा मुंबई इंडियंस। और मुंबई इंडियंस की कप्तान कौन थी? हमारे हो जाएंगे हरमनप्रीत कौर। क्लियर होगी इतनी बातें? तो इस क्वेश्चन पे एक बार फिर से लौटते हैं। अगर यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा गया है आईपीएल 2024 की नीलामी में कौन सबसे महंगे खिलाड़ी के रूप में बिके हैं, आंसर हो जाएगा मिशेल स्टार्क। अगर दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि प्रथम महिला प्रीमियर लीग 2023 की विजेता कौन है, आंसर हो जाएगा मुंबई इंडियंस। कौन थी कप्तान मुंबई इंडियंस की? हरमनप्रीत कौर। और पहला एडिशन कब शुरू हुआ था भैया वुमेन्स प्रीमियर लीग का? आंसर हो जाएगा साल 2023 में। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, संयुक्त राष्ट्र के द्वारा किस वर्ष को अंतरराष्ट्रीय कैमेलिड वर्ष घोषित किया गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन भी पूछा गया था आपसे, ये क्वेश्चन 2023 प्रीलिम्स में पूछा गया था कि अंतरराष्ट्रीय कैमेलिड वर्ष को किसके द्वारा घोषित किया जाता है या घोषित किया गया है। तो ध्यान रखिएगा, कोई भी इंटरनेशनल ईयर हो, कोई भी अंतरराष्ट्रीय वर्ष हो, उसको घोषित करने का काम यूनाइटेड नेशन का होता है। यूनाइटेड नेशन ने साल 2022 को सतत पर्वतीय विकास का अंतरराष्ट्रीय वर्ष घोषित किया था। और आप लोगों ने साल 2023 के बारे में बहुत सुना होगा और ये MPPSC 2022 में भी पूछा गया था। साल 2023 को यूनाइटेड नेशन के द्वारा इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट यानी अंतरराष्ट्रीय बाजरा या मोटा अनाज वर्ष घोषित किया था। साल 2024 को यूनाइटेड नेशन ने इंटरनेशनल ईयर ऑफ कैमेलिड्स घोषित किया है। इसी तरह आपको ध्यान रखना है, साल 2025 जो है ग्लेशियरों के संरक्षण का अंतरराष्ट्रीय वर्ष है। 2026 रेज लैंड्स और चरवाहों का अंतरराष्ट्रीय वर्ष है। क्लियर होगी इतनी बातें। अब यहाँ पे बात करते हैं इंटरनेशनल ईयर ऑफ कैमेलिड्स। आप कहेंगे सर ये कैमेलिड्स होते क्या है, तो आप यहाँ पे फोटो देख सकते हैं। ये कैमेलिड्स ऊंट की तरह दिखने वाला एक जानवर होता है, एक शाकाहारी जानवर है जो ऊंट की तरह दिखता है और ये ठंडे पहाड़ी क्षेत्रों में पाया जाता है। अगर हम कैमेलिड्स की बात करें तो ये एंडीज, जो साउथ अमेरिका का जो एंडीज माउंटेन रेंज है, उस क्षेत्र में काफी मात्रा में ये पाए जाते हैं। ऊंट के समान दिखते हैं, कैमल्स के जैसे दिखते हैं, बस अंतर ये होता है कि ऊंट के पैर में खुर होते हैं, वो खुर होते हैं, लेकिन इसके पास खुर की जगह जो है दो उंगलियां होती हैं। समझ में आ गई बात? चलिए तो ध्यान रखिएगा, साल 2024 को अंतर्राष्ट्रीय कैमेलिड्स वर्ष घोषित किया गया है यूनाइटेड नेशन के द्वारा। क्वेश्चन पूछा गया है संयुक्त राष्ट्र के द्वारा किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय कैमेलिड्स वर्ष घोषित किया गया? हमारा आंसर होगा ऑप्शन बी, साल 2024। एक बार फिर यहाँ पे देख लीजिए, 2022 को घोषित किया गया था international year of sustainable mountain development. साल 2023 को घोषित किया है इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स। साल 2024 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ कैमेलिड्स, साल 2025 को ग्लेशियरों के संरक्षण का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष और साल 2026 को रेजलैंड्स और चरवाहों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष। क्लियर होगी इतनी बातें? चलिए बढ़ते हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ।
यहाँ पे हमसे क्वेश्चन पूछा गया है which team has won the title of under 19 Asia cricket cup 2023 under 19 Asia cricket cup 2023 का खिताब किसने जीता है? आप यहाँ पे न्यूज़ कटिंग भी देख सकते हैं। Bangladesh lift under 19 Asia cup 2023 after decimating UAE in final. तो इस क्वेश्चन पर वापस लौटेंगे। सबसे पहले बात करते हैं under 19 Asia cricket cup 2023। इस टूर्नामेंट की शुरुआत साल 1989 में हुई थी। अंडर 19 एशिया क्रिकेट कप की शुरुआत साल 1989 उन्नीस सौ नवासी में हुई थी और इसके पहले संस्करण का विजेता कोई और नहीं बल्कि हमारा प्यारा भारत था। अगर बात करें साल 2023 के अंडर 19 एशिया क्रिकेट कप, तो ये 8 से लेकर 17 December 2023 के बीच में खेला गया था। डेट याद रखने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। कहाँ खेला गया था, होस्ट कंट्री कौन है, तो यूनाइटेड अरब अमीरात यूएई इसका होस्ट या मेजबान देश था। विजेता कौन है, ये काम की बात है, बांग्लादेश। और बांग्लादेश ने पहली बार अंडर 19 एशिया क्रिकेट कप 2023 को अपने नाम किया है। तो ध्यान रखिएगा, पहली बार बांग्लादेश ने खिताब जीता है। कब कब हुआ था? 8 से लेकर 17 December 2023 के बीच में। कहाँ हुआ था? संयुक्त अरब अमीरात। अच्छा, अब हमारा ये क्वेश्चन होगा कि चलिए अंडर 19 एशिया क्रिकेट कप 2023 को बांग्लादेश ने जीता है, यूएई इसका मेजबान देश था, लेकिन बांग्लादेश ने किसे हराकर ये टूर्नामेंट अपना नाम किया है? आंसर हो जाएगा मेजबान देश यूनाइटेड अरब अमीरात को हराकर। क्लियर होगी इतनी बातें। इस टूर्नामेंट को सबसे ज्यादा बार किसने जीता है? पहला भारत ने जीता है। सबसे ज्यादा बार भारत ने जीता है। हमने अभी तक 7 बार अंडर 19 एशिया क्रिकेट कप के खिताब को अपने नाम कर लिया है। तो इस क्वेश्चन पर वापस लौटते हैं। क्वेश्चन पूछा है अंडर 19 एशिया क्रिकेट कप 2023 का खिताब किसने जीता है? बांग्लादेश ने जीता है। किसे हराकर जीता है? आंसर हो जाएगा यूनाइटेड अरब अमीरात को हराकर। कब से स्टार्ट हुआ है under 19 Asia cricket cup? Answer हो जाएगा 1989। पहला एडिशन 1989 का किसने जीता था? हमारा प्यारा भारत। अब तक सबसे ज्यादा बार अंडर 19 एशिया क्रिकेट कप का खिताब अपने नाम किसने किया है? भारत ने। कितने बार हमने इस टाइटल को जीता है? आंसर हो जाएगा 7 बार। इसके पहले हमने कौन सा क्वेश्चन कवर किया है? साल 2022 को सतत पर्वतीय विकास का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष यूनाइटेड नेशन ने घोषित किया था। 2023 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स, 2024 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ कैमेलिड्स, 2025 को international year of glacier preservation, 2026 को international year of rangeland and pastoralists, rangeland और चरवाहों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष। क्लियर होगी इतनी बातें? चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे हमसे पूछा है अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ द्वारा किसे वर्ष 2023 का सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी का खिताब दिया गया है? तो चलिए इस क्वेश्चन पर वापस लौटेंगे, पहले खबर को थोड़ा सा विस्तार से बात कर लेते हैं। यहाँ पे एक संस्था है, संस्था का नाम है अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ। सबसे पहले इस इंस्टीट्यूशन के बारे में देख लेते हैं।
इंटरनेशनल लेवल पर हॉकी की रेगुलेटरी बॉडी है अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ, इसे कहते हैं एफ I H. इसकी स्थापना साल 1924, 1924 में की गई थी। इसका मुख्यालय ध्यान रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है, स्विट्जरलैंड के लुशाने में इसका मुख्यालय है। वर्तमान में इसके जो अध्यक्ष हैं वो है तैयब इकराम, जो कि मकाऊ के सिटीजन है। तो क्या मैंने कहा, ध्यान समझिएगा, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर हॉकी की रेगुलेटरी बॉडी है अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ एफ I H. इसकी स्थापना 1924, 1924 में स्विट्जरलैंड के लुशाने में इसका मुख्यालय है। वर्तमान में इस, इसके जो अध्यक्ष हैं तैयब इकराम। वहीं अगर हम बात करें कि पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 की विजेता कौन थी, जर्मनी, आपसे भी पूछा जा सकता है। वहीं अगर बात करें महिला हॉकी विश्व कप 2022 की विजेता टीम कौन सी, आंसर हो जाएगा नीदरलैंड। एक बार फिर से रिवाइज करिएगा, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ की स्थापना 1924 में की गई, मुख्यालय स्विट्जरलैंड के लुशाने में है। इस अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ संस्था के जो अध्यक्ष हैं वर्तमान में तैयब इकराम, कहाँ के हैं, मकाऊ के हैं। पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 की विजेता टीम कौन सी, आंसर हो जाएगा जर्मनी। और महिला हॉकी विश्व कप 2022 की विजेता टीम कौन सी है, नीदरलैंड ने। इसी संस्था के द्वारा हाल ही में इंटरनेशनल जो है खिताब की घोषणा की गई। इनके द्वारा <clears throat> साल 2023 का सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी का खिताब दिया गया है हार्दिक सिंह को। और हार्दिक सिंह भारतीय जो इंडियन हॉकी टीम है उसके उसके गोलकीपर हैं। इसके अलावा जो है सविता सविता सिंह को सर्वश्रेष्ठ महिला हॉकी गोलकीपर का भी पुरस्कार दिया गया। समझ चाहूँगा सविता सिंह नहीं, सविता पुनिया। क्लियर होगी इतनी बातें, तो ध्यान रखिएगा। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के द्वारा किसे वर्ष 2023 का सर्वश्रेष्ठ पुरुष हॉकी खिलाड़ी का खिताब दिया गया है, हार्दिक सिंह। सर्वश्रेष्ठ महिला गोलकीपर का पुरस्कार किसे दिया गया है, तब हमारा आंसर हो जाएगा सविता पुनिया। और सविता पुनिया भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान है और हार्दिक सिंह भारतीय हॉकी पुरुष हॉकी टीम के मिडफील्डर है। क्लियर होगी इतनी बातें। चलिए, जिस तरह अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर हॉकी की रेगुलेटरी बॉडी है अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ, उसी तरह भारत में हॉकी की जो रेगुलेटरी बॉडी है वो है हॉकी इंडिया। आपसे ये भी पूछा जा सकता है क्वेश्चन कि हॉकी इंडिया की स्टैब्लिशमेंट कब करेगी, आंसर हो जाएगा साल 2009 में। हॉकी इंडिया का मुख्यालय कहाँ पे है, नई दिल्ली। और वर्तमान में हॉकी इंडिया के जो प्रेसिडेंट है वो कौन है, दिलीप टर्की। क्लियर होगी इतनी बातें। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ पे हमसे क्वेश्चन पूछा है, हाल ही में एरिक्सन लूनर अवार्ड से किस भारतीय संस्था को सम्मानित किया गया है। न्यूज कटिंग भी आप देख सकते हैं। चंद्रयान तीन की सफलता के लिए इसरो को मिला लीफ एरिक्सन लूनर पुरस्कार। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने बधाई दी। नो डाउट इस न्यूज कटिंग को देखकर यह पता चल गया है कि भैया एक अवार्ड है, उस पुरस्कार का नाम है एरिक्सन लूनर अवार्ड और ये अवार्ड हाल ही में इसरो को दिया गया है। क्यों दिया गया है, यहाँ पे देखिए चंद्रयान तीन की सफलता के लिए, तो इसका हमारा आंसर होने वाला है इसरो। चलिए इस खबर को थोड़ा सा विस्तार से जानते हैं।
आइसलैंड, आइसलैंड की एक संग्रहालय है, एक संस्था है, उस संस्था का नाम है हुसाविक अन्वेषण संग्रहालय, आइसलैंड का है। और इस संस्था के द्वारा साल 2015 से एक पुरस्कार दिया जाता है, उस पुरस्कार का नाम है लीफ एरिक्सन लूनर पुरस्कार। अच्छा, ये किस फील्ड में दिया जाएगा? आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे लूनर, और जहां पे भी आपको लूनर वर्ड देखने को मिले तो ध्यान मिले ध्यान रखिएगा कि लूनर वर्ड चंद्रमा के लिए यूज किया जाता है। तो अंतरिक्ष में चंद्रमा से संबंधित एक्सप्लोरेशन, चंद्रमा से संबंधित खोजबीन के लिए हर साल 2015 से आइसलैंड का एक संग्रहालय है हुसाविक अन्वेषण संग्रहालय, इसके द्वारा लीफ एरिक्सन लूनर पुरस्कार दिया जाता है। और साल 2023 में ये पुरस्कार भारतीय जो नोडल एजेंसी है स्पेस की, इसरो को दिया गया। आप यहाँ पे देख भी सकते हैं 2023 Leif Erikson lunar prize awarded to Indian Space Research Organisation. Clear होगी इतनी बातें? एक बार फिर ध्यान समझिएगा, आइसलैंड का एक संग्रहालय है, उसका नाम है हुसाविक अन्वेषण संग्रहालय, और इस संस्था के द्वारा साल 2015 से चंद्रमा से संबंधित अंतरिक्षीय अन्वेषण के लिए लीफ एरिक्सन लूनर पुरस्कार दिया जाता है। साल 2023 में यह पुरस्कार इसरो को दिया गया। क्यों दिया गया? चंद्रयान 3 की सफलता के लिए। अब आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि प्रतिवर्ष अंतर प्रतिवर्ष राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस कब मनाया जाता है। साथ ही साथ कमेंट करके आपको यह भी बताना है कि चंद्रयान 3 का लॉन्चिंग व्हीकल कौन सा था। इस क्वेश्चन पर वापस लौटते हैं, मेरे साथ क्वेश्चन को पढ़िएगा। हाल ही में एरिक्सन लूनर अवार्ड से किस भारतीय संस्था को सम्मानित किया गया है? हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इसरो। अच्छा, इसके पहले हमने किस क्वेश्चन को कवर किया है? यहाँ पे पूछा गया था अंतरराष्ट्रीय हॉकी महासंघ के द्वारा 2023 का सर्वश्रेष्ठ पुरुष हॉकी खिलाड़ी का खिताब किसे दिया गया है? आंसर हो जाएगा हार्दिक सिंह को। हार्दिक सिंह भारतीय भारतीय जो हॉकी टीम है उसके मिडफील्डर हैं। वहीं अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के द्वारा सर्वश्रेष्ठ महिला गोलकीपर का अवार्ड किसे दिया गया, आंसर हो जाएगा सविता पुनिया को। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ की स्थापना 1924 में की गई थी, मुख्यालय स्विट्जरलैंड के लुसाने में है, वर्तमान अध्यक्ष जो है तैयब इकराम है। उसके बाद हम लोगों ने देखा था कि भारत में हॉकी की रेगुलेटरी बॉडी है हॉकी इंडिया। हॉकी इंडिया की स्थापना साल 2009 में करी गई थी, मुख्यालय है नई दिल्ली में और वर्तमान में हॉकी इंडिया के अध्यक्ष हैं दिलीप टर्की। चलिए अगले पॉइंट की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ पे हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, भारतीय नौसेना का अंडरग्राउंड सबमरीन बंकर आईएनएस वर्षा कहाँ बनाया जा रहा है? बहुत इंपॉर्टेंट है आईएनएस वर्षा।
आने वाले किसी भी एग्जाम में यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। यहाँ पे न्यूज कटिंग भी देख सकते हैं, बन रहा है भारतीय नौसेना का सीक्रेट अंडरग्राउंड सबमरीन बंकर, जानिए आईएनएस वर्षा के बारे में। यानी दो तीन पॉइंट तो इस न्यूज कटिंग से क्लियर हो गया। सर वो कौन कौन से पॉइंट है? सबसे पहले ये आईएनएस वर्षा है क्या पे है क्या? आईएनएस वर्षा एक सीक्रेट अंडरग्राउंड सबमरीन बंकर है। सबमरीन बंकर कहने का मतलब क्या होगा? ये समुद्र तट में जमीन के अंदर एक स्टेशन बनाया जा रहा है और वो उस स्टेशन में जैसे बस स्टैंड में बस खड़ी होती है, रेलवे स्टेशन में रेलवे आकर खड़ी होती है, एयरपोर्ट में हवाई जहाज आकर खड़े होते हैं, वैसे ही आईएनएस वर्षा एक सीक्रेट अंडरग्राउंड सबमरीन है जहां पे हमारी जो न्यूक्लियर पनडुब्बी है उनको सुरक्षित रखा जाएगा। और ये पूरा का पूरा जो प्रोजेक्ट है जिसके तहत आईएनएस वर्षा बनाया जा रहा है, उस प्रोजेक्ट का नाम भी प्रोजेक्ट वर्षा है। तो दोनों तरह से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आईएनएस वर्षा क्या है या प्रोजेक्ट वर्षा का संबंध किससे है। तो प्रोजेक्ट वर्षा के तहत सीक्रेट अंडरग्राउंड सबमरीन बंकर बनाया जा रहा है। कुछ इस तरह से बंकर आपको नजर देखने को मिलेगा। कहाँ बनाया जा रहा है तो ध्यान रखिएगा, ये हो गया हमारा प्यारा भारत। हमारे प्यारे भारत में यहाँ पे आंध्र प्रदेश के पास है विशाखापत्तनम। आंध्र प्रदेश का शहर है विशाखापत्तनम और विशाखापत्तनम के पास ही जमीन के नीचे समुद्र तट से लगा हुआ ये अंडरग्राउंड सीक्रेट सबमरीन स्टेशन बनाया जा रहा है और इस स्टेशन का नाम क्या रखा गया है? आईएनएस वर्षा। उस क्वेश्चन पर वापस लौटते हैं। भारतीय नौसेना का underground submarine bunker INS Varsha कहां बनाया जा रहा है? हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश। क्लियर होगी इतनी बातें आप सभी को। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। वर्ष 2023 के लिए कितने खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की गई है? Very very and very important question from exam point of view. यहां से डायरेक्ट पिछले तीन सालों से क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। इस क्वेश्चन पर वापस लौटेंगे, पहले देख लेंगे कि कौन-कौन से भारत के नेशनल स्पोर्ट अवार्ड हैं। जब हम बात करते हैं राष्ट्रीय खेल पुरस्कार के बारे में तो इसमें कोई एक पुरस्कार नहीं आता, बल्कि पुरस्कारों की एक लंबी चौड़ी लिस्ट है। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार के अंतर्गत मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार भी आता है। इसके अलावा ध्यानचंद पुरस्कार है, यहाँ पे अर्जुन पुरस्कार भी राष्ट्रीय खेल पुरस्कार की सूची में शामिल है, द्रोणाचार्य पुरस्कार भी राष्ट्रीय खेल पुरस्कार की सूची में शामिल है और मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी भी राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों में ही शामिल है। अब इन सारे पुरस्कारों के बारे में एक एक करके समझना है, इनकी स्टैब्लिशमेंट कब की गई और रिसेंट किसको दिया गया, ये पूरी चीजें हमें कवर करते हुए चलनी है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के बारे में, और ये भारत में खेल जगत का सबसे बड़ा पुरस्कार है। ठीक है, अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार की स्थापना कब करी गई थी, आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में। डायरेक्ट ईयर भी पूछा जाएगा कि बताइए भारत का सबसे बड़ा खेल पुरस्कार कौन सा है? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार की स्थापना कब की गई? तो आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में। दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि भैया इसका पुराना नाम क्या था? इसका पुराना नाम था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। उन्नीस सौ बानवे से जब से इसकी स्थापना हुई और साल 2021 तक मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के नाम से जाना जाता था। 2021 में इसका नाम हॉकी के जादूगर कहे जाने वाले मेजर ध्यानचंद के नाम पर किया गया। क्लियर होगी इतनी बातें? कौन देता है? जो जितने भी राष्ट्रीय खेल पुरस्कार हैं इसे देने का काम करता है युवा मामला और खेल मंत्रालय। युवा यूथ अफेयर एंड जो स्पोर्ट मिनिस्ट्री है वो नामों को डिसाइड करती है। बाकायदा इन नामों के लिए कमेटी बनती है, वो कमेटी नाम तय करती है, युवा मंत्रालय को वो नाम भेजती है और युवा मंत्रालय के तहत राष्ट्रपति जी के द्वारा ये जो पुरस्कार है राष्ट्रीय खेल पुरस्कार वो दिए जाते हैं। तो क्या-क्या पॉइंट हमने कवर किया? पहला, भारत का सबसे बड़ा खेल पुरस्कार मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। स्थापना कब होती है? उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में। पुराना नाम क्या है इस पुरस्कार का? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। कौन सा मंत्रालय देता है? तो ministry of youth affairs and sport, युवा और खेल मंत्रालय के द्वारा एक समिति बनाई जाती है, वो समिति नाम को फाइनल करती है और राष्ट्रपति महोदया के द्वारा ये पुरस्कार हर साल दिए जाते हैं। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि किन्हें मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार दिया जाता है, तो ऐसे खिलाड़ियों को यह पुरस्कार दिया जाता है जिन्होंने पिछले चार वर्ष की अवधि में खेल के क्षेत्र में उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल की हो। पहला मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किसे दिया गया था? तो विश्वनाथन आनंदन को, इन्हें शतरंज का जादूगर कहते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि पहली महिला कौन है जिन्हें मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड दिया गया, आंसर हो जाएगा कर्णम मल्लेश्वरी। और कर्णम मल्लेश्वरी जो है वेट लिफ्टिंग से संबंधित हैं, भारोत्तोलन से। कब दिया गया था? उन्नीस सौ पंचानवे को। क्या मैंने कहा? फिर ध्यान से समझिएगा। अगर आपसे पूछा जाए कि पहला मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड किसे दिया गया? विश्वनाथन आनंदन को। कब दिया गया? भैया पहला है उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे का। लेकिन पहली महिला कौन है जिन्हें मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड दिया गया था? आंसर हो जाएगा कर्णम मल्लेश्वरी। कब दिया गया? उन्नीस सौ पंचानवे। और कर्णम मल्लेश्वरी किस खेल से संबंधित है? तो आंसर हो जाएगा वेट लिफ्टिंग से। क्लियर होगी इतनी बात नहीं। इसके अलावा ये भी ध्यान रखिएगा कि दो साल ऐसे आते हैं 2008 और 2014, जब इन राष्ट्रीय खेल में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किसी को भी नहीं दिया गया था। साल 2022 का किसे दिया गया था? अचंता शरत कमल। और इनका संबंध किस स्पोर्ट्स से है, टेबल टेनिस से है। और अचंता शरत कमल कहाँ से बिलोंग करते हैं? आंसर हो जाएगा चेन्नई। और यही क्वेश्चन MPPSC 2023 में पूछा गया था कि वर्ष 2022 के लिए मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किसे दिया गया? अचंता शरत कमल को। टेबल टेनिस के खिलाड़ी हैं, चेन्नई से बिलोंग करते हैं। ये तो रहे 2022 के। हाल ही में 2023 का मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कारों की भी घोषणा की गई है, जिन्हें 9 जनवरी 2024 को दिया जाएगा। घोषणा अभी कर दी गई है। 9 जनवरी 2024 को राष्ट्रपति भवन में एक समारोह आयोजित होगा और उस समारोह में राष्ट्रपति महोदया द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा ये पुरस्कार वितरित किए जाएंगे। साल 2023 का मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार दिया गया है चिराग चंद्रशेखर शेट्टी और रंकी रेड्डी सात्विक साईराज को। इनका लंबा चौड़ा नाम है, लेकिन इन्हें जो है चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज के नाम से जाना जाता है। सर ये किस खेल से बिलोंग करते हैं? ये बैडमिंटन से बिलोंग करते हैं। ध्यान रखिएगा, बैडमिंटन, डबल मेंस बैडमिंटन यानी पुरुष डबल बैडमिंटन में दोनों एक दूसरे के साथी खिलाड़ी हैं। नाम ध्यान रखिएगा, चिराग शेट्टी नाम ध्यान रखना है। दूसरा नाम ध्यान रखना है सात्विक साईराज। किससे हैं भैया? बैडमिंटन से हैं, एक दूसरे के पार्टनर हैं। चिराग शेट्टी मुंबई से बिलोंग करते हैं, वहीं पे सात्विक साईराज जो है आंध्र प्रदेश से बिलोंग करते हैं। मैंने क्या क्या कहा फिर से कहानी ध्यान से समझिएगा और पूरी कोशिश करिएगा कि सारे फैक्ट्स आपको क्लास में याद हो जाए। अगर हम बात करते हैं राष्ट्रीय खेल पुरस्कार, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार भी इतने अवार्ड आते हैं। सबसे बड़ा खेल जगत का सर्वोच्च सम्मान है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में करी जाती है। <clears throat> इसका पुराना नाम था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। कौन है भैया नाम फाइनलाइज करता है? युवा और खेल मंत्रालय। देता कौन है? तो राष्ट्रपति जी के द्वारा ये पुरस्कार दिया जाता है। इसमें 25 लाख रुपए की प्राइज मनी देते हैं। पहला किसे दिया गया है? विश्वनाथन आनंदन को। पहली महिला कौन है? कर्णम मल्लेश्वरी। कर्णम मल्लेश्वरी को कब दिया गया? उन्नीस सौ पंचानवे। इनका संबंध किस खेल से है? आंसर हो जाएगा वेट लिफ्टिंग। साल 2008 और 2014 में ये राष्ट्रीय खेल पुरस्कार नहीं दिए गए थे। 2022 का दिया गया था अचंता शरत कमल, टेबल टेनिस से बिलोंग करते हैं चेन्नई के। 2023 का मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड दिया गया है चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज को, बैडमिंटन के हैं, बैडमिंटन डबल में एक दूसरे के पार्टनर हैं। चिराग शेट्टी मुंबई से बिलोंग करते हैं और सात्विक साईराज आंध्र प्रदेश से। क्लियर होगी इतनी बातें? चलिए अगला अवार्ड आता है Dhyanchand life time achievement award. ध्यान रखिएगा, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड अलग है, वो खेल जगत का भारत का सर्वोच्च पुरस्कार है। वहीं Dhyanchand life time achievement award अलग है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड की स्टैब्लिशमेंट उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में की गई थी। वहीं Dhyanchand life time achievement award की स्थापना साल 2002 में करी गई है।
ध्यान रखिएगा, नाम से क्लियर है, लाइफ टाइम अचीवमेंट। ये अवार्ड ऐसे खिलाड़ी को दिया जाता है जिन्होंने ताउम्र अपनी पूरी लाइफ स्पोर्ट के प्रमोशन में, खेल को बढ़ावा देने में लगा दिया गया हो, ठीक है। और इसमें 10 लाख रुपए की प्राइज मनी दी जाती है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड में 25 लाख रुपए की प्राइज मनी और Dhyanchand life time achievement award में 10 लाख रुपए की प्राइज मनी दी जाती है। साल 2023 में तीन लोगों को Dhyanchand life time achievement award दिया गया। किन्हें किन्हें दिया गया, उनका संबंध किस खेल से है, ये बहुत अच्छे ढंग से याद होना चाहिए। पहला नाम आता है मंजूषा कंवर, ये बैडमिंटन से बिलोंग करती हैं। दूसरा नाम आता है विनीत कुमार शर्मा, हॉकी से बिलोंग करते हैं। तीसरा नाम आता है कविता सेल्वराज, ये कबड्डी से बिलोंग करती हैं। मैंने क्या कहा, ध्यान से समझिएगा। Dhyanchand life time achievement award साल 2002 में स्थापित होती है। 10 लाख रुपए का प्राइज मनी दी जाती है। ऐसे खिलाड़ी को दिया जाता है जिन्होंने पूरी उम्र स्पोर्ट के प्रमोशन में लगा दिया हो। साल 2023 में तीन खिलाड़ियों को Dhyanchand life time achievement award दिया जाता है। पहली है मंजूषा कंवर बैडमिंटन, दूसरे है विनीत कुमार सक्सेना हॉकी और तीसरी है कविता सेल्वराज कबड्डी से। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि चलिए भैया मान लिया इन्हें साल 2023 का Dhyanchand life time achievement award दिया गया, पहला Dhyanchand life time achievement award किसे दिया गया था, तो वो भी तीन लोग को दिया गया था। नाम कोशिश करिएगा याद हो जाए, याद हो गया तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज लेटेस्ट तो याद रखना ही रखना है। किसे किसे दिया गया था? पहला साहूराज बिराजदार को मुक्केबाजी से बिलोंग करते हैं, अशोक दीवान हॉकी से बिलोंग करते हैं और अपर्णा घोष ये बास्केटबॉल से बिलोंग करती थी। इन तीनों को पहला Dhyanchand life time achievement award दिया गया था। 2023 में किसे दिया गया, एक बार फिर से मेरे साथ नाम बोल दीजिए। मंजूषा कंवर बैडमिंटन, बहुत बढ़िया, विनीत कुमार शर्मा हॉकी से और कविता सेल्वराज कबड्डी से बिलोंग करती हैं। कब स्टैब्लिशमेंट हुई? 2002। कितना प्राइज मनी? 10 लाख रुपए की प्राइज मनी। चलिए बढ़ते हम लोग अगले अवार्ड की तरफ, वो है अर्जुन पुरस्कार। बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है, तो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। भारत का दूसरा सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है? अर्जुन पुरस्कार। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि भारत का सबसे पुराना खेल पुरस्कार कौन है, तभी हमारा आंसर हो जाएगा अर्जुन अवार्ड, क्योंकि मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड की स्टैब्लिशमेंट उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में की गई थी। Dhyanchand life time achievement award की स्टैब्लिशमेंट साल 2002 में करी गई थी। वहीं अर्जुन पुरस्कार की स्थापना 1961 में करी गई थी। तो फिर ध्यान समझिएगा, अर्जुन अवार्ड भारत का ओल्डेस्ट स्पोर्ट अवार्ड है, सबसे पुराना खेल पुरस्कार है और दूसरा सर्वोच्च खोल खेल पुरस्कार भी है। ठीक है, चलिए अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि इसमें कितनी प्राइज मनी दी जाती है, आंसर हो जाएगा 15 लाख की prize money. Major Dhyanchand Khel Ratna award में 25 लाख रुपए की prize money, Dhyanchand life time achievement award में 10 लाख रुपए की प्राइज मनी और अर्जुन पुरस्कार में 15 लाख रुपए की प्राइज मनी दी जाती है। इस साल साल 2023 में 26 खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार दिया गया। अब आपको करना क्या है, 26 खिलाड़ियों के नाम और उनका संबंध किस खेल से है बहुत अच्छे ढंग से याद रखना है। सर क्यों 26 के 26 इंपॉर्टेंट है क्या? बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई बार क्वेश्चन इस तरह से भी पूछेंगे हैं एग्जाम में कि एक्स वाई जेड खिलाड़ी का नाम दे देगा और बोलेगा कि इन खिलाड़ियों का संबंध किस खेल से है, क्योंकि जिन्हें पुरस्कार दिया गया है नो डाउट वो साल भर न्यूज में बने रहेंगे, तो उनका एक बार खेल याद कर लो और काम फुर्सत करो, ठीक है। इनमें से भी कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है उनको मैंने अलग से हाईलाइट कर दिया है, ठीक है। तो एक बार मेरे साथ नाम बोल दीजिए, दो तीन दिन लगातार केवल पीडीएफ में नाम देख लेंगे, आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएंगे। तो पहला नाम आता है ओजस प्रवीण देवताले, इनका संबंध है तीरंदाजी से। अदिति गोपीचंद काफी सुर्खियों में रहती हैं अदिति गोपीचंद, इनका संबंध है तीरंदाजी से। अगला नाम आता है श्री शंकर एम, और श्री शंकर एम का संबंध है एथलेटिक्स से। अगला नाम आता है पारुल चौधरी, ये भी एथलेटिक्स है। फिर आता है मोहम्मद हुसामुद्दीन, इनका संबंध मुक्केबाजी से है। आपको ये नाम बहुत अच्छे ढंग से याद रखना है। सुश्री आर वैशाली, और आर वैशाली शतरंज से है। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि निम्न में से किसे शतरंज के लिए वर्ष 2023 के अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आर वैशाली शतरंज। ये नाम भी बहुत अच्छे ढंग से याद रखना है। मोहम्मद शमी आप सभी को पता होगा, बहुत ही शानदार गेंदबाज हैं और इन्हें क्रिकेट से अर्जुन पुरस्कार 2023 के लिए चुना गया है। अगला नाम जो आपको बहुत अच्छे ढंग से याद रखना है वो है दीक्षा डागर, और दीक्षा डागर जी का संबंध गोल्फ से है। फिर ये नाम बहुत अच्छे ढंग से याद रखना है सुशीला चानू। सुशीला चानू हॉकी से संबंधित है, मणिपुर से बिलोंग करती हैं, लेकिन इन्होंने मध्य प्रदेश की जो हॉकी एकेडमी है, महिला हॉकी एकेडमी, उससे भी ट्रेनिंग प्राप्त की है। क्योंकि मध्य प्रदेश से कहीं ना कहीं इनका संबंध है, इसलिए हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है सुशीला चानू हॉकी से। फिर अगला नाम जो आपको बहुत अच्छे ढंग से ध्यान रखना है वो है सुश्री नसरीन, और इन्हें जो है खो खो के लिए दिया गया है, नसरीन को खो खो। अगला नाम आता है सुश्री पिंकी, इन्हें लॉन बॉल्स के लिए दिया गया है। अगला नाम है ऐश्वर्य प्रताप सिंह, बहुत इंपॉर्टेंट है, मध्य प्रदेश की पर्सनालिटी है ये, खरगोन से बिलोंग करते हैं, निशानेबाज हैं, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा ऐश्वर्य प्रताप सिंह बहुत अच्छे ढंग से। उसके बाद आपको जो अगला नाम ध्यान रखना है हरिंदर पाल सिंह संधू, इन्हें स्क्वाश से दिया गया है। अहकिया मुखर्जी को टेबल टेनिस से दिया गया है। तो इतने नाम कम से कम आपको याद रखना है। प्राची यादव जी का नाम बहुत अच्छे ढंग से ध्यान रखना है, क्योंकि प्राची यादव का संबंध भी मध्य प्रदेश से है, ग्वालियर से बिलोंग करती हैं प्राची यादव, पैरा कैनोइंग खिलाड़ी हैं, ठीक है। तो यानी अगर आप ध्यान से देखेंगे तो मध्य प्रदेश के दो खिलाड़ियों को मध्य प्रदेश के दो खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार 2023 के लिए चुना गया। ध्यान रखिएगा, सुशीला चानू मणिपुर से बिलोंग करती हैं हॉकी के खिलाड़ी हैं, ये डायरेक्ट मध्य प्रदेश के किस, किसी जिले के निवासी नहीं है। इन्होंने मध्य प्रदेश महिला एकेडमी से ट्रेनिंग जरूर ली है। अगर हम सीधे तौर पर मध्य प्रदेश के खिलाड़ियों की बात करें तो दो खिलाड़ी हैं जिन्हें अर्जुन पुरस्कार 2023 के लिए चुना गया। वो दो खिलाड़ी कौन-कौन से हैं? एक है ऐश्वर्य प्रताप सिंह, शूटिंग से बिलोंग करते हैं, खरगोन डिस्ट्रिक्ट से हैं। दूसरा नाम आता है प्राची यादव, ग्वालियर से बिलोंग करती हैं, पैरा कैनोइंग खिलाड़ी हैं। ठीक होगी इतनी बातें। चलिए अगला अवार्ड आता है हमारा द्रोणाचार्य अवार्ड। द्रोणाचार्य अवार्ड की स्टैब्लिशमेंट हुई है 1985 में। एक बार मेरे साथ रिवाइज कर लीजिएगा। अर्जुन पुरस्कार की स्थापना होती है 1961 में। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार की स्थापना होती है उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में। ध्यानचंद लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड की स्थापना होती है साल 2002 में और द्रोणाचार्य पुरस्कार की स्थापना होती है 1985 में। नाम से क्लियर है द्रोणाचार्य पुरस्कार। द्रोणाचार्य कौन थे भैया? पांडवों के गुरु थे। इसका मतलब ये अवार्ड खिलाड़ी को नहीं बल्कि कोच को, प्रशिक्षक को, गुरु को दिया जाता है। स्थापना वर्ष 1985 से। ठीक होगी इतनी बातें। चलिए, और एक साल में अधिकतम पांच जो है द्रोणाचार्य अवार्ड दिए जाते हैं। अब ये द्रोणाचार्य अवार्ड दो कैटेगरी में दिए जाते हैं। एक कैटेगरी है लाइफ टाइम अचीवमेंट कैटेगरी, यानी ऐसे प्रशिक्षक को दिया जाएगा जिन्होंने एक लंबे अरसे से लगभग अपनी पूरी जिंदगी शानदार ट्रेनिंग देते हुए कई खिलाड़ियों को राष्ट्रीय और अंतरराष्ट्रीय स्तर पर पहचान दी है। द्रोणाचार्य अवार्ड की एक श्रेणी होगी लाइफ टाइम अचीवमेंट कैटेगरी और इसमें 15 लाख रुपए की प्राइज मनी देते हैं। और दूसरी कैटेगरी है रेगुलर कैटेगरी, जिसमें 10 लाख रुपए की प्राइज मनी दी जाती है। ठीक है, क्या कहता बांस दी, फिर ध्यान समझिएगा। पुरस्कार का नाम है द्रोणाचार्य पुरस्कार। इस्टेब्लिशमेंट ईयर कब है भैया? 1985। कितने श्रेणी में दिया जाता है? दो श्रेणी में। एक है लाइफ टाइम अचीवमेंट की श्रेणी और दूसरी है हमारी रेगुलर श्रेणी। लाइफ टाइम अचीवमेंट श्रेणी में 15 लाख रुपए की प्राइस मनी दी जाती है, रेगुलर श्रेणी में 10 लाख रुपए की प्राइस मनी दी जाती है। क्लियर होगी इतनी बातें। अब देख लेते हैं कि साल 2023 में लाइफ टाइम अचीवमेंट कैटेगरी से किसे द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया गया और रेगुलर श्रेणी से किन्हें द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया गया। अगर हम बात करें लाइफ टाइम कैटेगरी में तो तीन ऐसे कोच हैं जिन्हें द्रोणाचार्य पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया। इन, इन तीनों का नाम बहुत अच्छे से ढंग से याद रखना चाहिए और इनका रिस्पेक्टिव स्पोर्ट भी हमें याद होना चाहिए। पहला नाम आता है जसकीरत सिंह, ये गोल्फ से बिलोंग करते हैं, गोल्फ के ट्रेनर हैं, कोच हैं। दूसरा नाम आता है भास्करन ई, ये कबड्डी के कोच हैं। तीसरा नाम आता है जयंत कुमार, ये टेबल टेनिस के कोच हैं। एक बार फिर ध्यान समझिएगा, द्रोणाचार्य पुरस्कार दो कैटेगरी में दिया जाता है। एक लाइफ टाइम अचीवमेंट कैटेगरी 15 लाख रुपए की प्राइस मनी है, दूसरा है रेगुलर कैटेगरी 10 लाख रुपए की प्राइस मनी है। जो द्रोणाचार्य पुरस्कार 2023 लाइफ टाइम कैटेगरी में तीन प्रशिक्षकों को दिया गया है। जसकीरत सिंह ये गोल्फ से बिलोंग करते हैं, भास्करन ई कबड्डी से बिलोंग करते हैं और जयंत कुमार टेबल टेनिस से बिलोंग करते हैं। अगर हम दूसरी कैटेगरी की बात करें रेगुलर कैटेगरी, तो रेगुलर कैटेगरी में पाँच प्रशिक्षकों को, पाँच कोचों को द्रोणाचार्य पुरस्कार 2023 के लिए चुना गया है। अब इन पाँच का नाम भी बहुत अच्छे ढंग से याद होना चाहिए इनकी स्पोर्ट के साथ। पहला नाम आता है ललित कुमार, ये कुश्ती से बिलोंग करते हैं। दूसरा नाम आता है आरबी रमेश शतरंज से। तीसरा नाम आता है महावीर प्रसाद सैनी, पैरा एथलेटिक्स हैं। अगला नाम आता है जो हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, श्री शिवेंद्र सिंह, हॉकी के प्रशिक्षक हैं। क्यों हमारे लिए इंपॉर्टेंट है आगे चलकर बताता हूं। और पांचवा नाम आता है गणेश प्रभाकर देउरखरे, ये मलखम्ब के प्रशिक्षक हैं। तो ये दो नाम हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, चौथा और पांचवा। चौथा पॉइंट हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि शिवेंद्र सिंह जो है मध्य प्रदेश की स्पोर्ट पर्सनालिटी है, मध्य प्रदेश के ग्वालियर से बिलोंग करते हैं। और छठा पॉइंट हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि गणेश प्रभाकर जी मलखम्ब के प्रशिक्षक हैं और मलखम्ब हमारे मध्य प्रदेश का राजकीय खेल है। तो एक बार फिर से कहानी को समराइज करिएगा। द्रोणाचार्य अवार्ड, द्रोणाचार्य अवार्ड की स्टैब्लिशमेंट 1985 में करी गई। यह प्रशिक्षकों को यानी कोचेस को दिया जाता है। दो कैटेगरी में द्रोणाचार्य अवार्ड देते हैं, एक है लाइफ टाइम अचीवमेंट श्रेणी और दूसरा है रेगुलर श्रेणी। लाइफ टाइम अचीवमेंट श्रेणी में 15 लाख रुपए की प्राइज मनी दी जाती है, जबकि रेगुलर कैटेगरी में 10 लाख रुपए की प्राइज मनी दी जाती है। साल 2023 में लाइफ टाइम अचीवमेंट की कैटेगरी में तीन कोचेस को पुरस्कार दिया गया। वहीं अगर हम रेगुलर श्रेणी की बात करें तो साल 2023 में पाँच कोचेस को द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया। लाइफ टाइम अचीवमेंट श्रेणी में वो तीन कौन कौन से हैं? आंसर हो जाएगा जसकीरत सिंह गोल्फ से बिलोंग करते हैं, भास्करन ई कबड्डी से बिलोंग करते हैं, जयंत कुमार टेबल टेनिस के प्रशिक्षक हैं। वहीं अगर हम नियमित श्रेणी की बात करें तो पाँच कोचेस हैं। पाँच में आपको शिवेंद्र सिंह जी का नाम बहुत अच्छे ढंग से याद रखना है क्योंकि हॉकी के हैं, ग्वालियर से बिलोंग करते हैं। गणेश प्रभाकर जी का नाम भी बहुत अच्छे ढंग से याद रखना है, मलखम से बिलोंग करते हैं। यानी अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश के दो खिलाड़ी, अगर सुशीला चानू जी को हम साइड में रखें तो मध्य प्रदेश के दो खिलाड़ी हैं जिन्हें अर्जुन, अर्जुन अवार्ड 2023 के लिए चुना गया है और एक ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्हें द्रोणाचार्य अवार्ड 2023, द्रोणाचार्य अवार्ड 2023 के लिए चुना गया। और किस कैटेगरी से द्रोणाचार्य अवार्ड? रेगुलर कैटेगरी से, नियमित श्रेणी से दिया गया। ठीक है, द्रोणाचार्य अवार्ड किसे दिया गया? आंसर हो जाएगा शिवेंद्र सिंह जी को। और शिवेंद्र सिंह जी जो हैं हॉकी के प्रशिक्षक हैं, कहां से बिलोंग करते हैं? ग्वालियर से। वहीं अगर दो अर्जुन अवार्ड कौन है भैया? एक है ऐश्वर्य प्रताप सिंह, निशानेबाज हैं ऐश्वर्य प्रताप सिंह, मध्य प्रदेश की खरगोन डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं। दूसरा नाम आता है प्राची यादव, प्राची यादव जी ग्वालियर से बिलोंग करती हैं और ये पैरा कैनोइंग खेल से बिलोंग संबंधित है। पैरा कैनोइंग क्या है? एक प्रकार का ये नौकायन प्रतियोगिता है।
समझ में आ गई आप सभी को बात? चलिए अगले अवार्ड की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। ये है मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी। इसे भी नेशनल स्पोर्ट अवार्ड की कैटेगरी में शामिल किया गया है और ये अवार्ड किसी ना किसी यूनिवर्सिटी को दिया जाता है। तो आपसे सीधा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि साल 2023 के लिए किसे मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी जो है दी गई। आंसर हो जाएगा गुरु नानक देव विश्वविद्यालय अमृतसर। और इसे समग्र रूप से शीर्ष प्रदर्शन करने के लिए पुरस्कार दिया गया है। जबकि उपविजेता कौन है जिसे मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी दी गई है? आंसर हो जाएगा लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी पंजाब की। और तीसरा पुरस्कार, तीसरा मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी किसे दिया गया है? कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय, कुरुक्षेत्र हरियाणा। क्लियर होगी इतनी बातें यहाँ तक की कहानी। तो मध्य प्रदेश से कितने खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार? दो। एक का नाम है प्राची यादव, पैरा कैनोइंग खिलाड़ी हैं। कैनोइंग एक प्रकार की नौकायन सेलिंग कंपटीशन है, नौकायन प्रतियोगिता है। ऐश्वर्य प्रताप सिंह शूटिंग से बिलोंग करते हैं, खरगोन से हैं। सेवन सिंह हॉकी से, हॉकी के प्रशिक्षक हैं, ग्वालियर से बिलोंग करते हैं। और वर्तमान में जो हमारी इंडियन नेशनल हॉकी टीम है उसके असिस्टेंट कोच भी हैं सेवन सिंह। ठीक है, चलिए तो इस तरह आज की हमारी क्लास कंप्लीट होती है। आपसे पूछा जाए द्रोणाचार्य पुरस्कार 2023 से सम्मानित सेवन सिंह का संबंध मध्य प्रदेश के किस जिले से है? आंसर हो जाएगा ग्वालियर। प्राची यादव जी का संबंध भी कहाँ से है? ग्वालियर। ऐश्वर्य प्रताप सिंह जी का संबंध कहाँ से है? खरगोन। तो फटाक से एक बार रिवाइज करते हैं, फिर आज की कहानी को हम लोग यहीं तक रखेंगे। सो आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन था, हम लोगों ने सबसे पहले देखा कि दिसंबर 2023 में भारतीय नौसेना द्वारा आयोजित एडमिरल कप को किस देश की टीम ने जीता है? तो आंसर था हमारा इटली। एडमिरल कप जो है हर साल इंडियन नेवल एकेडमी के द्वारा आयोजित की जाती है। ये एक प्रकार की नौकायन प्रतियोगिता है। पहले रैंक में इटली थी, उप विजेता हमारा प्यारा भारत रहा। उसके बाद हम लोगों ने कवर किया आईपीएल 2024 के नीलामी में सबसे महंगे खिलाड़ी के रूप में कौन बिके हैं? आंसर हो जाएगा मिचेल स्टार्क। किस टीम ने खरीदा है? कोलकाता नाइट राइडर ने, लगभग 24.75 करोड़ के साथ। फिर मैंने बताया आईपीएल, आईपीएल की शुरुआत साल 2008 में हुई थी। पहला आईपीएल राजस्थान रॉयल्स ने जीता था। सोलहवां जो आईपीएल है साल 2023 में चेन्नई सुपर किंग ने जीता। मुंबई इंडियन और चेन्नई सुपर किंग्स ने दोनों ने पांच पांच बार आईपीएल को, आईपीएल के खिताब को अपने नाम किया है। पर्पल कैप किसे दिया जाता है? सर्वाधिक विकेट लेने वाले खिलाड़ी को। ऑरेंज किसे कैप किसे दिया जाता है? सर्वाधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी को। पहला जो महिला प्रीमियर लीग है उसकी विजेता कौन थी? मुंबई इंडियंस। पहला डब्ल्यूपीएल कब हुआ? 4 से लेकर 26 मार्च 2023 के बीच में। फिर हम लोगों ने देखा कि अंतर्राष्ट्रीय कैमेलिड वर्ष कब मनाया जा रहा है? 2024। और जितने भी अंतर्राष्ट्रीय वर्ष होते हैं वो यूनाइटेड नेशन के द्वारा घोषित किए जाते हैं। साल 2022 को सतत पर्वतीय विकास का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया है। 2023 आप सभी को पता है इंटरनेशनल ईयर्स ऑफ मिलेट्स है। साल 2024 को international year of camelids. Camelids क्या है? ऊंट की तरह दिखने वाले एक जानवर हैं जो एंडीज पर्वतमाला के जो ठंडे प्रदेश हैं वहां पाए जाते हैं। साल 2025 को ग्लेशियरों के संरक्षण का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष और 2026 को रेजलैंड्स और चारवाहों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया। तो इस तरह कुछ कैमेलिड्स हमारे दिखते हैं। अंडर 19 एशिया क्रिकेट 2023 का खिताब किसने जीता है? आंसर हो जाएगा बांग्लादेश ने, पहली बार जीता है। अंडर 19 एशिया क्रिकेट कप की शुरुआत 1989 में हुई थी और पहला खिताब भारत ने जीता था। सबसे ज्यादा बार अंडर 19 एशियन क्रिकेट कप जीतने का खिताब भी भारत के पास है। अब तक सात बार हमने इस खिताब को अपने नाम किया है। फिर हम लोगों ने देखा था अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ के बारे में, 1924 में स्थापना होती है और हाल ही में हार्दिक सिंह जो कि भारतीय हॉकी टीम में मिडफील्डर के तौर पर है, इन्हें सर्वश्रेष्ठ पुरुष हॉकी खिलाड़ी का खिताब दिया गया है और सविता पुनिया जी को सर्वश्रेष्ठ महिला गोलकीपर का खिताब दिया गया है। फिर हम लोगों ने कवर किया है एरिक्सन लूनर अवार्ड, मैंने आप सभी को बताया आइसलैंड के एक संग्रहालय है हुसाविक अन्वेषण संग्रहालय, और इस म्यूजियम के द्वारा साल 2015 से हर साल चंद्रमा के एक्सप्लोरेशन के लिए एरिक्सन लूनर अवार्ड दिया जाता है। साल 2023 में चंद्रयान तीन की सफलता के लिए यह पुरस्कार इसरो को दिया गया। उसके बाद हम लोगों ने कवर किया अंडरग्राउंड सबमरीन बंकर, जहां पे हमारी पनडुब्बियां संरक्षित रहेंगी, वो आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम के पास समुद्री तट में बनाया जा रहा है, अंडरग्राउंड रहेगा। हमारी न्यूक्लियर सबमरीन को यहाँ संरक्षित रखा जाएगा। पूरे के पूरे प्रोजेक्ट का नाम भी क्या है? प्रोजेक्ट वर्षा है। ठीक है, चलिए उसके बाद हम लोगों ने नेशनल अवार्ड के बारे में कवर किया। इतने सारे नेशनल अवार्ड हमने देखा। हमने ये भी देखा कि मध्य प्रदेश के दो ऐसे खिलाड़ी हैं, सुशीला चानू जी को अगर अलग रखा जाए, दो ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्हें अर्जुन पुरस्कार दिया गया है। कौन कौन है? ऐश्वर्य प्रताप सिंह खरगोन शूटिंग से हैं, प्राची यादव ग्वालियर पैरा कैनोइंग है, और एक ऐसे मध्य प्रदेश के हैं जिन्हें द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है नियमित श्रेणी से लिए, नियमित श्रेणी के लिए दिया जा रहा है, शिवेंद्र सिंह। कहाँ से बिलोंग करते हैं? ग्वालियर से। तो ये सारी बातें आज की क्लास में की है हमने। जाते जाते फटाक से देख लेते हैं कि 18 से लेकर 25 दिसंबर तक कौन कौन से महत्वपूर्ण दिवस हैं। 18 दिसंबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस। बस एक बार देख लीजिएगा, एग्जाम में जरूरी नहीं है कि पूछे जाए, पर कई बार देखा गया है चार पांच सालों की पेपर के बाद कहीं ना कहीं एक अंतर्राष्ट्रीय वर्ष आपसे पूछ लिया जाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस 18 दिसंबर को, गोवा लिबरेशन डे 19 दिसंबर को मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय मानवता दिवस 20 दिसंबर को, राष्ट्रीय गणित दिवस ये इंपॉर्टेंट है, बस 22 दिसंबर को मनाया जाता है। किसके जयंती के उपलक्ष्य पर यह भी आपसे पूछा जा सकता है, तो भारत के महान गणितज्ञ श्रीनिवासन रामानुजन के जन्म जयंती के उपलक्ष्य पे राष्ट्रीय गणित दिवस 22 दिसंबर को मनाया जाता है। राष्ट्रीय किसान दिवस मनाया जाता है 23 दिसंबर, किसके जन्म जयंती पर? तो भारत के पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह जी के जयंती पर 23 दिसंबर को हर साल किसान दिवस मनाया जाता है। इसके बाद 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता संरक्षण दिवस मनाते हैं। 25 दिसंबर को सुशासन दिवस मनाया जाता है। किसके जयंती पर? भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के जयंती पर 25 दिसंबर को हर साल सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता है। 26 दिसंबर बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। ध्यान रखिएगा, मैंने बाल दिवस नहीं पूछा। अगर आपसे पूछा जाए बाल दिवस कब मनाते हैं तो 14 नवंबर, चाचा नेहरू के जन्म जयंती पर। अंतरराष्ट्रीय बाल दिवस कब मनाते हैं? आंसर हो जाएगा 20 नवंबर को। जबकि वीर बाल दिवस कब मनाते हैं? 26 दिसंबर को। साल 2022 से ही वीर बाल दिवस मनाने की शुरुआत की गई है। क्यों मनाया जाता है 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस? उसका एक कारण है, क्योंकि तारीख आती है 26 दिसंबर 1704 की। सर इस दिन क्या हुआ? 26 दिसंबर 1704 को सिख धर्म के अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह जी के दो वीर बहादुर पुत्र थे। एक का नाम था साहबजादे जोरावर सिंह और दूसरे बेटे का नाम था गुरु गोविंद सिंह जी के साहबजादा फतेह सिंह। तो जोरावर सिंह जी और फतेह सिंह जी को औरंगजेब की सेना ने 26 दिसंबर 1704 को मृत्युदंड दे दिया था, केवल इसलिए क्योंकि इन्होंने धर्म परिवर्तन से मना कर दिया था। और छोटे-छोटे बच्चे थे, केवल 9-10 साल के बच्चे हुआ करते थे, और इन्हीं के बहादुरी को देखते हुए, जोरावर सिंह और फतेह सिंह जी के बहादुरी को देखते हुए 26 दिसंबर को हर साल वीर बाल दिवस मनाने की घोषणा जनवरी 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा की गई थी। पहला वीर बाल दिवस जो है, फर्स्ट एडिशन जो है वीर बाल दिवस का साल 2022 में मनाया गया था और इस साल 26 दिसंबर को दूसरा वीर बाल दिवस मनाया जाएगा। क्लियर होगी इतनी बातें? चलिए, आई होप आप सभी के दिमाग में सारे के सारे पॉइंट क्लियर हो गए होंगे। मिलेंगे हम नेक्स्ट मंडे को इस पूरे वीक के करंट अफेयर के साथ। आप सभी को इसकी जो पीडीएफ है Aakar IAS के ऑफिशियल TELEGRAM चैनल पर सेंड कर दी जाएगी। साथ ही साथ जितने क्वेश्चन है उसके भी क्विज फॉर्म में TELEGRAM में शेयर कर दिए जाएंगे ताकि आप सारे क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर सके। जाते जाते आप सभी को बता दूं, Aakar IAS के ऑफलाइन और ऑनलाइन मोड पर जो है मेंस की जो क्लासेस हैं 26 दिसंबर से स्टार्ट हो रही हैं। इसके अलावा प्रीलिम्स की क्लासेस जो है 8 जनवरी से स्टार्ट हो रही हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन पे दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट मंडे 9:30 पीएम पर। तब तक के लिए हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय भारत। Thank you everyone.